है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि डेली हम लोग एसएससी जेई और यूपीपीएससी जेई प्रैक्टिस सेट करते हैं इसको टारगेट करते हुए। इसी के सीक्वेंस में आज हम लोग 50 क्वेश्चंस को करेंगे सिविल के एंड 10 क्वेश्चंस हम लोग जीके के करेंगे। ठीक है, जीके में हम लोग करंट अफेयर्स को कवर कवर करेंगे जिससे कि 10 क्वेश्चंस आप लोगों के यहाँ पे रिवाइज हो जाए। ठीक है, तो अभी थोड़ी सी देर आप लोगों के लिए होगी, कोई बात नहीं, हम लोग आगे एक्सटेंड कर लेंगे दस मिनट क्लास। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो UK triple S S C JE PHL का फुल सिलेबस का ऑनलाइन कोर्स है, साथ ही साथ इसमें आप लोगों को ऑनलाइन प्रैक्टिस पेपर्स भी अवेलेबल हैं। इसी तरीके से सेकंड हम लोग बात करें तो राजस्थान जेई का फुल सिलेबस का कोर्स है और आपको इसमें राजस्थान की जीके भी अवेलेबल है। इसी तरीके से अगर हम लोग थर्ड बात करें तो यूपीपीएससी ए का फुल सिलेबस का कोर्स, इसमें आप लोगों को जीके हिंदी दोनों यहाँ पे देखने को मिलेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। आज हमारे क्वेश्चंस की अगर हम सीरीज की बात करें तो पहले यहाँ पे एक मोटिवेशनल कोट के साथ क्लास को स्टार्ट कर, स्टार्ट करते हैं। Strength and growth come only through continuous effort and struggles. अगर हम लोग कंटिन्यूअस एफर्ट्स एंड स्ट्रगल्स हम लोग अपनी लाइफ में करते हैं तो उसके बाद हम लोगों को ग्रोथ जरूर देखने को मिलती है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस मोटिवेशनल कोट के साथ। आज का सीक्वेंस मैं पहले भी आप लोगों को बता चुकी हूँ कि हम लोग सिविल इंजीनियरिंग के 50 क्वेश्चंस को करेंगे और साथ ही साथ जीके जीएस में आप लोगों का बेसिकली करंट अफेयर्स है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं कुछ तो प्रैक्टिस हमारी हो जाएगी, कम से कम 10 क्वेश्चंस भी हम लोग पर डे करेंगे तो कहीं ना कहीं, और आप लोग पढ़ते भी होंगे वैसे भी, तो एक तरीके से रिवाइज हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। थोड़ा सा डिले हो गया, आप सभी लोगों ने वेट करा, थैंक यू सो मच। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आपसे बोला गया है फर्स्ट क्वेश्चन में the fill in the blanks is most liable to corrosion. आप लोगों से बोला गया है इनमें से ऐसा कौन सा है जिसमें कि सबसे ज्यादा हमें कोरोजन की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। गोल्ड, कॉपर, स्टील, वुड। आप लोग क्या आंसर्स मार्क करेंगे? फटाफट से आंसर्स करके बताएँ वन बाय वन। चलो आंसर्स करो, आंसर्स करें कि आप लोगों को क्या क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का। आपसे बोला गया है कि कोरोजन का सबसे मोस्ट लायबल हमको, मतलब जिसमें कोरोजन देखने को मिलता है, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। सभी लोग आंसर्स करने हैं ऑप्शन नंबर सी के साथ। वेरी गुड, आंसर जाएगा आप लोगों का स्टील, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का राइट आंसर होगा। वेरी गुड, चलो आगे चलें हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। देखो अगर हम स्टील की बात करें तो स्टील हमें कोरोजन का यहाँ पे मोस्ट लायबल देखने को मिलता है, इसमें हमें कोरोजन की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। ठीक है, तो इसी को सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करते हुए कि कोरोजन किसमें देखने को मिलेगा, आपको स्टील में देखने को मिलेगा। आगे चलते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन के साथ। Which among the following is not a unit quantity of turbine. इनमें से ऐसी क्वांटिटी कौन सी है जो कि यूनिट क्वांटिटी नहीं है। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें।
ठीक है, सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करके बताएं कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए, और सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ वेरी गुड वेल डन। ठीक है, तो हम लोग 50 क्वेश्चन सिविल के करेंगे, 10 क्वेश्चन करंट के अफेयर्स के करेंगे। अब आंसर्स करो फटाफट से, इनमें से कौन सी यूनिट क्वांटिटी नहीं है। देखो आप लोगों ने यूनिट स्पीड भी आप लोगों ने सुना है कि यूनिट स्पीड हमारे पास होती है एन यू, जिसे हम लोग कहते हैं N under root of H, ऐसे ही कहते हैं। यूनिट डिस्चार्ज की अगर हम लोग बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं Q U is equal to Q upon under root of H. फिर हम लोग यूनिट पावर को भी हम लोगों ने पढ़ा है कि पी यू से हम लोग इसे डिनोट करते हैं, जिसे हम लोग Q upon under root of H कहते हैं। तो आंसर क्या जाएगा, क्या नहीं पढ़ा है हम लोगों ने, यूनिट टेम्परेचर नहीं पढ़ा है, बहुत अच्छे, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। One dyne is equals to, one dyne कितने न्यूटन के इक्वल होता है, दस, हंड्रेड, थाउजेंड, टेन की पावर माइनस फाइव। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें। तो पवन जी, अनुज कुमार जी, रवि जी, अदनान जी, कविता टमटा जी, वर्षा जी, अंकित अग्रवाल जी, उर्वशी जी, सभी लोग बहुत ही बेहतरीन आंसर्स के साथ। अब इस क्वेश्चन में आप लोगों का क्या आंसर जाएगा कि एक डाइन, एक डाइन जो है आप लोगों का कितने न्यूटन के इक्वल होता है। देखिए तो डी आंसर्स के साथ कर रहे हैं थर्ड का, बहुत ही शानदार। देखो अगर हम बात करें तो एक न्यूटन में हम लोग कहते हैं कि 10 की पावर 5 डाइन हम लोगों को देखने को मिलता है। अब आपसे बोल दिया गया है कि 1 dyne is equal to how much, तो हम कहेंगे कि 10 की पावर माइनस फाइव न्यूटन हम लोगों को देखने को मिलता है। इसका मतलब राइट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Unit discharge, sorry, unit discharge is denoted as D U Q U S U N U. किससे हम यूनिट डिस्चार्ज को डिनोट करते हैं? सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें फटाफट से, बिल्कुल आंसर्स करके बताना है आप लोगों ने, और वीडियो को लाइक भी करना है साथ ही साथ, और आंसर्स फटाफट से करो। क्या आंसर्स होना चाहिए यूनिट डिस्चार्ज? अभी हमने बात करी कि पी यू, अगर हम लोग बात करते हैं यूनिट पावर की तो पी यू अपॉन एच की पावर थ्री बाई टू होता है। यूनिट स्पीड की बात करते हैं तो N U N upon under root of H होता है। क्यू यू की बात करते हैं तो Q upon under root of H होता है। तो अब हमसे यूनिट डिस्चार्ज बोला गया है कि इसको किससे डिनोट करते हैं। आंसर्स ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं, बहुत ही शानदार। यूनिट डिस्चार्ज की अगर हम लोग बात करें तो क्यू यू से इसे डिनोट करते हैं। Right answer option number B, very good. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The bearing capacity of soil is calculated in fill in the blanks units. आपसे बोला गया है सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी को कैलकुलेट करना है तो किस यूनिट में हम लोग इसे कैलकुलेट करते हैं। और अगर बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सॉइल हम लोगों से बोला जाए तो आपको पता है कि हमारे पास प्लेट बियरिंग टेस्ट कह सकते हैं और हम लोग कह सकते हैं सीबीआर टेस्ट, इनसे हम लोग बियरिंग कैपेसिटी को कैलकुलेट करते हैं। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी किसमें कैलकुलेट होती है?
तो देखो फोर्थ का बी आंसर्स के साथ अब फिफ्थ में क्या आंसर्स मार्क करना चाहिए आप लोगों ने? सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी को हम लोग किसमें कहते हैं? देखो फोर्थ का, फिफ्थ का बी भी आंसर्स आ रहा है, सी भी आ रहा है, बहुत ही शानदार। देखो केजी पर मीटर क्यूब नहीं आंसर्स होता है, हम लोग कहते हैं फोर्स पर यूनिट आपका एरिया। और बी आंसर्स कैसे कर रहे हो? केजी पर मीटर क्यूब में कब से करने लगे? तो आंसर्स क्या जाएगा? फिफ्थ का ऑप्शन नंबर सी आपका जाएगा। तो देखो अगर हम लोग बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं कि हमारे पास बियरिंग कैपेसिटी क्या होती है? मैक्सिमम लोड अपॉन एरिया। और लोड हमारा किसमें होगा? न्यूटन में, और एरिया मीटर स्क्वायर में। या हम इसे क्या बोल सकते हैं? किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर बोल सकते हैं। आंसर्स ऑप्शन नंबर सी। ये केजी पर मीटर क्यूब कब से आंसर्स करने लगे आप लोग? Next question, montmorillonite is a type of mineral which causes expensive behaviour is found in. Montmorillonite जो आप लोगों का मिनरल है, इसका एक्सपेंसिव बिहेवियर, बिहेवियर होता है, स्वेलिंग श्रिंकेज का बिहेवियर होता है। कौन सी सॉइल में ये हम लोगों को देखने को मिलता है? सभी लोग आंसर्स करें एंड सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर भी करें। आज मैं आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ कि 50 क्वेश्चन सिविल के एंड 10 क्वेश्चन करंट अफेयर्स। तो देखा जाएगा कि करंट अफेयर्स में आप लोग 10 में से कितने आंसर्स को राइट करते हो। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो फटाफट से। आंसर आ रहा है black cotton soil, very good. अगर हम मोंटमोरिलोनाइट मिनरल की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं कि यह हमें किसमें देखने को मिलता है? ब्लैक कॉटन सॉइल में देखने को मिलता है। Next question, the plate bearing test is used to evaluate. Plate bearing test से हम लोग क्या इवैल्यूएट करते हैं? जब इस प्लेट बियरिंग टेस्ट को आप लोग सॉइल मैकेनिक्स में पढ़ते हैं तो वहां पे तो हम लोग सेटलमेंट ऑफ द प्लेट को कैलकुलेट करते हैं और उसके अकॉर्डिंग हमारे पास फॉर्मूले होते हैं, तो हम लोग सेटलमेंट ऑफ बियरिंग कैपेसिटी को कैलकुलेट करते हैं। अब इसी प्लेट बियरिंग टेस्ट जो आप लोगों का हाईवे इंजीनियरिंग में होता है तो वहां पे हम लोग इसे क्या कैलकुलेट करते हैं? मॉडुलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन को कैलकुलेट करते हो, सब बेस रिएक्शन को, मॉडुलस ऑफ बेस रिएक्शन को, या मॉडुलस ऑफ पेमेंट। फटाफट से आंसर्स करके बताओ इस क्वेश्चन का। बहुत अच्छे सभी लोग, बहुत शानदार आंसर्स के साथ। रवि जी, सोविक जी, अंकित अग्रवाल जी, सनोज जी, अभिषेक जी, इंजीनियर सौरभ सिंह जी, सोविक जी, ठीक है, दिनेश जी, पायल चौधरी जी, वैभव जी, सभी लोग बहुत ही बेहतरीन आंसर्स के साथ। इस क्वेश्चन में क्या आंसर्स मार्क करोगे? मॉड्यूलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शंस के के साथ जाते हुए बिमल दास जी, तमन्ना जी, अजय जी, वेरी गुड। आंसर जाएगा मॉड्यूलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शन, क्योंकि हमें पता है कि प्लेट बीयरिंग टेस्ट से हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं। K is equal to P upon delta आप लोगों के पास होता है, और के हमारा मॉड्यूलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शंस, और पी जितना प्रेशर सस्टेन्ड हुआ है, और डेल्टा हम लोग कितना रखते हैं, 0.125 सेंटीमीटर्स आप लोग कह सकते हैं। इस तरीके से हमारी स्टैंडर्ड वैल्यूज होती है। आगे चलते हैं एट्थ क्वेश्चन के साथ। If the shear strength of the non cohesive soil is 84 kilo newton per metre square, Angle of internal friction is 30 degrees, then the normal strength in kilo newton per metre square में आप लोगों को बताना है। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेल डन। क्या आंसर्स मार्क करोगे यहाँ पे? देखो शेयर स्ट्रेंथ एस की वैल्यू दे दी है, फटाफट से कैलकुलेट करो। शेयर स्ट्रेंथ एस की वैल्यू दे दी है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन फाई की वैल्यू दे दी है 30 डिग्रीज, और आपसे बोला गया है कि नॉर्मल स्ट्रेंथ को कैलकुलेट करके बताओ। तो कौन सा फॉर्मूला लगा देंगे? Tau is equal to C plus sigma tan phi. और वहां से हमारे क्या आ जाएगा, सिग्मा की वैल्यू आ जाएगी, स्ट्रेसेस कैलकुलेट हो जाएंगे तो वही हमारी नॉर्मल स्ट्रेंथ में आ जाएगी। तो कैसे आंसर्स करोगे? S is equal to C plus sigma into tan phi. S eighty four आप लोगों का सिग्मा टेन थर्टी डिग्री आप लोगों का आ जाएगा। सॉल्व करेंगे यहाँ से तो sigma is equal to one forty five आप लोगों का आएगा, one forty five kilo newton per metre square. इसका मतलब राइट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? वेरी गुड, बहुत अच्छे सभी स्टूडेंट्स, बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेल डन। आगे चलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। नाइन्थ क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स करके बताओ। आज आप लोगों के 50 क्वेश्चन सिविल एंड 10 क्वेश्चन आपके current affairs. Next question, the capability of aggregate to resist more weathering action and wheel load is called. आप लोगों से बोला गया है एग्रीगेट की वो कैपेबिलिटी जो कि वेदरिंग एक्शन को कैपेबल करने की है, ये हमारी हार्डनेस है, टफनेस है, ड्यूरेबिलिटी है या एंगुलरिटी है। फटाफट से आंसर्स करो। ठीक है, तो मानू राजपूत जी, सिंटू कुमार जी, उर्वशी जी, तमन्ना जी, शानदार जी, रानू शर्मा जी, सभी लोग बहुत ही बेहतरीन आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेरी नाइस। अब इस क्वेश्चन में क्या आंसर जाना चाहिए? पहले बोल दिया मोर वेदरिंग एक्शन को जो सस्टेन कर पाए, तो इसका मतलब ये क्या है, बहुत ही शानदार भाई, यही उम्मीद थी मुझे। और जो डी वाले हैं, ये बुक में भी डी दिया है एंगुलरिटी, आंसर क्या होना चाहिए इसका, ड्यूरेबिलिटी इसका आंसर होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। जहां पे वेदरिंग एक्शन की बात करती है, इसका मतलब किससे है, ड्यूरेबिलिटी से है। Right answer is option number C. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The formula D is equals to, ये देखो ये आप लोगों का एम्पिरिकल फॉर्मूला है generally. D is equals to A under root of three upon Q. अगर ए की बात करें तो ए यहाँ पे हमारा कांस्टेंट रहता है और यहाँ से हम लोग डेप्थ ऑफ सॉइल को कैलकुलेट करते हैं, हाइट ऑफ द कॉलम को कैलकुलेट करते हो, या कंक्रीट का कितना ब्लॉक हम लोग यूज कर रहे हैं उसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं, या फुटिंग को कैलकुलेट करते हैं। क्यू में हमारी bearing capacity of the soil आ जाती है। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग ये फॉर्मूला किसको कैलकुलेट करने के लिए यूज होता है? सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करो, वेरी गुड, आंसर्स करें फटाफट से। दसवें का आंसर जा रहा है भाई option number C, very good. देखिए तो यहाँ पे सौमिक जी, शानदार जी, सुब्रता घोष जी, वर्षा जी, वेरी गुड भाई, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था। और इसका जो राइट आंसर्स कर रहे हैं भाई उनकी तैयारी एक लेवल ऊपर चल रही है। इसको 5 स्टार्स मार्क कर लो अपनी कॉपी में। आंसर जाएगा depth of the concrete bed block, option number C आप लोगों का राइट आंसर।
बहुत ही अच्छे, जो भी 10 का सी आंसर्स करें, वेरी नाइस। आगे चलते हैं 11 क्वेश्चन के साथ। The external corners angles of the your wall surface are called the. आपसे बोला गया है कि आप लोगों की वॉल है, अभी इस वॉल में इस तरीके की वॉल है और इसमें जो हमारा ये एक्सटर्नल एंगल देखने को मिल रहा है ये हमारा बॉन्ड है, रिवल्स है, जैम्स है या क्विंस है। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें फटाफट से। देखो अगर हम बॉन्ड की बात करते हैं तो बॉन्ड तो हमें किसी के बीच में देखने को मिलेगा, और रिवल्स और जैम्स की अगर हम बात करते हैं तो ये दोनों हम लोगों को डोर्स एंड विंडोज में देखने को मिले थे, और मैं बहुत अच्छे से आप लोगों को बता चुकी हूँ कि क्या होता है रिवल्स एंड आपका जैम्स। अब आपसे बोला गया है कि इसका जो एक्सटर्नल कॉर्नर एंगल है ये हमारा क्या होता है, तो क्या आंसर्स मार्क करोगे? बहुत ही अच्छे आंसर जाएगा क्वींस, आप लोगों का राइट आंसर जाएगा option number D right answers. आगे चलते हैं। Fill in the blanks is a pure white limestone and which is soft and easy to form powder. इनमें से आपका ऐसा कौन सा है जो कि प्योर लाइमस्टोन है, साथ ही साथ बहुत ही सॉफ्ट नेचर का है और इसको हम लोग इजीली पाउडर के फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। तो ये चौक है, सैंडस्टोन है, मोरम है या स्लेट है। आंसर्स करो फटाफट से, सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें और साथ ही साथ सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का? आंसर्स करें चौक, क्या चौक है हमारा प्योर लाइमस्टोन है? बहुत ही शानदार आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चौक हमारा प्योर लाइमस्टोन है और बहुत सॉफ्ट नेचर का होता है, इजीली हम इसे किसमें फॉर्म कर सकते हैं, पाउडर के फॉर्म में हम इसे चेंज कर सकते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Fill in the blanks is decompose laterite which is deep brown और रेड इन कलर। इनमें से डिकम्पोज लेटराइट हम लोग किसे कहते हैं जो कि हमारा डीप ब्राउन और रेड कलर का होता है। मैंने आप लोगों को पहले भी बता चुकी हूँ कि अगर एक सिंगल आप लोगों का पूछा जाता है कि सिंगल क्या होता है तो हम लोग कहते हैं कि सिंगल भी आप लोगों का डिकम्पोज लेटराइट की श्रेणी में आता है। अब इसमें से ऐसा कौन सा है जो कि आपका डिकम्पोज लेटराइट है? क्वार्ट्जाइट, मोरम, स्लेट, सैंडस्टोन। फटाफट से फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन को। बहुत अच्छे सभी लोग, आर के पटेल जी, सतीश सिंह जी, सोविक जी, मानू राजपूत जी, प्रताप जी, वेरी गुड। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेरी नाइस। अब इस क्वेश्चन का क्या आंसर जाना चाहिए 13 में? डिकम्पोज लेटराइट कौन सा है इसमें? सभी लोग आंसर्स कर रहे हैं मोरम, बहुत ही अच्छे आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मोरम हमारा डिकम्पोज लेटराइट है जो कि हमारा डीप ब्राउन और रेड कलर का देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ चलते हैं। In fill in the blanks type of the construction, the stones of the irregular sizes are used. आप लोगों से बोला गया है इसमें ऐसी कौन सी मशीनरी है जिसमें हम लोग इरेगुलर साइज के स्टोन्स को यूज करते हैं। देखो अगर हम एसलार मशीनरी की बात करें तो ये तो अपीयरेंस में बहुत अच्छी होती है। क्या होती है?
अपीयरेंस में बहुत अच्छी होती है और इसमें स्टोन्स भी हमारे इरेगुलर साइज के बिल्कुल नहीं होते हैं, स्टोन्स हमारे रेगुलर साइजेस के होते हैं। क्या होते हैं? रेगुलर साइजेस के। अब ब्रिक मैसनरी आप लोगों ने देखी है, इसमें भी हमारे इरेगुलर नहीं होते, ब्रिक का एक प्रॉपर साइज हम लोगों को देखने को मिलता है। ग्रेनाइट मैसनरी हम लोगों ने इस तरीके से कभी पढ़ी भी नहीं है, लेकिन अगर ग्रेनाइट मैसनरी की भी बात करें तो ये भी हम लोगों को इसमें स्टोन देखने को नहीं मिलता है। तो आंसर्स क्या करेंगे इस क्वेश्चन का? आंसर जा रहा है ऑप्शन नंबर ए के साथ, बहुत ही शानदार, रबर मैसनरी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। अगर हम लोग बात करते हैं कि रबर मैसनरी में किस तरीके के स्टोन्स आप लोग यूज करते हैं, तो हम लोग कहते हैं कि हार्ड स्टोन्स को जनरली हम लोग यहाँ पे प्रेफर करते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। A connection between a main wall and partition wall is termed as. आप लोगों की मेन वॉल है, ठीक है, और उसके साथ साथ पार्टीशन वॉल का उसके साथ हम लोग को कनेक्शंस कर रहे हैं, तो ये बॉन्ड है, जॉइंट है, जंक्शन है या बेड है। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें इस क्वेश्चन को। और सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर भी करें और आंसर्स भी करके बताएँ कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। मेन वॉल और पार्टीशन वॉल के बीच में हम लोगों का जो कनेक्शन होता है वो क्या कहलाता है। तो देखो आंसर आ रहा है जॉइंट, काफी लोग जंक्शन के साथ। क्या आंसर्स मार्क करना चाहिए 15 में? देखो अगर हम 15 की बात करें तो राइट आंसर जाएगा आप लोगों का ये जंक्शन है। अगर हम लोग वॉल्स में कहते हैं तो जो कनेक्शन हमारा डेवलप होता है उसको हम लोग जंक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग उसे? जंक्शन कहते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। What is the volume of the voids in the three phase diagram of the soil. अगर हम लोग थ्री फेज डायग्राम की बात करते हैं सॉइल की, तो सबसे पहले हम लोगों को एयर वॉइड्स देखने को मिलते हैं। क्या देखने को मिलते हैं? सॉरी, यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें तो हमें सॉलिड्स देखने को मिलते हैं और सॉलिड्स के ऊपर हम लोगों को वाटर वॉइड्स देखने को मिलेंगे और फिर हमें एयर वॉइड्स देखने को मिलेंगे। आपसे बोला गया है ये थ्री फेज डायग्राम हमारे पास है, इनमें से बोला गया है कि वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स किस किस के इक्वल होता है। आप सभी को पता है कि वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स हमारे किस किस के इक्वल होगा। ये तो हमारा वॉल्यूम ऑफ सॉलिड है जो कि हमारा कॉन्स्टेंट ही रहता है। सी के साथ जा रहे हैं, बहुत ही अच्छे, क्योंकि वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स हमारे पास होता है volume of air plus volume of water. अब बात भी किसकी हो रही है? थ्री फेज डायग्राम की हो रही है। टू फेज डायग्राम में बोला होता तब जाके हम लोग आंसर्स को उसके अकॉर्डिंग मार्क कर दे, लेकिन थ्री फेज डायग्राम में तो ये दोनों ही वॉइड्स हम लोगों को देखने को मिलते हैं। आगे चलते हैं। The traffic volume is usually expressed in, कितना ट्रैफिक वॉल्यूम, कितने आपके व्हीकल्स पास हो रहे हैं, इसको हम लोग जनरली एक्सप्रेस करते हैं L M V, P C U, L C V V, L C V, H C V. क्या आंसर्स मार्क करोगे यहाँ पे? बहुत अच्छे, सुरजीत सिंह जी, मानू राजपूत जी, दिनेश जी, अंकित अग्रवाल जी, रवि जी, सुब्रता घोष जी, सभी लोग बहुत बेहतरीन आंसर्स के साथ, वेरी गुड वेरी नाइस। अब इस क्वेश्चन का क्या आंसर जाना चाहिए कि कितने व्हीकल्स हमारे पास हो रहे हैं, ट्रैफिक वॉल्यूम जिसे हम लोग कह रहे हैं, इसको हम लोग किसमें डिनोट करते हैं। देखो कुछ लोग आंसर, सभी लोग बी के साथ जा रहे हैं, मैक्सिमम लोग, बहुत ही शानदार। पीसीयू पैसेंजर कार यूनिट में हम लोग इसे क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं ट्रैफिक वॉल्यूम को हम लोग इस तरीके से एक्सप्रेस कर रहे हैं, तो हमारा क्या कहना होता है कि जनरली इंडिया में अगर हम लोग बात करें तो ट्रैफिक हमारा हेट्रोजीनियस नेचर का होता है, मिक्स ट्रैफिक। आपसे पूछा भी जाता है कि किस ट्रैफिक के लिए हम लोग डिजाइन करते हैं, तो जनरली हम लोग मिक्स ट्रैफिक फ्लो के लिए डिजाइन करते हैं। तो हमारे पास डिफरेंट टाइप के व्हीकल्स आते हैं, अब उन व्हीकल्स को हम लोगों ने क्या करना है, एक सिंगल यूनिट में चेंज करना है, उसी को हम लोग पैसेंजर कार यूनिट कहते हैं, जिसे आप लोग पीसीयू कहते हैं। साथ ही साथ कुछ इसमें आप लोगों से पूछे भी जाते हैं पीसीयू की वैल्यू, तो वो ध्यान रखेंगे। अगर आप लोगों से मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल, स्कूटर, इनके बारे में अगर पूछा जाए तो हम लोग कहते हैं पॉइंट फाइव हमें देखने को मिलता है। पैसेंजर्स कार के बारे में अगर आप लोगों से बोला जाता है पैसेंजर्स कार, तो हम लोग कहते हैं वन हमारी पीसीयू वैल्यू होती है। बस, ट्रक, ट्रैक्टर की अगर बात करें तो हमारी पीसीयू वैल्यू कितनी होती है, थ्री होती है। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को? वेरी गुड। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, the traffic that is prepared based on 365 days of the year is called. अब हम क्या कर रहे हैं, तीन सौ पैंसठ दिन के लिए ट्रैफिक को डिजाइन कर रहे हैं। अब हमने तीन सौ पैंसठ दिन के लिए ट्रैफिक को प्रिपेयर किया है, तो ये ईयरली ट्रैफिक है, एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक है, एवरेज डेली ट्रैफिक है या एवरेज ईयरली ट्रैफिक है। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें इस क्वेश्चन को। बहुत अच्छे सभी लोग, और सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर भी करें, सभी लोग बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ। अब इस क्वेश्चन में आप लोगों का क्या आंसर जाना चाहिए कि तीन सौ पैंसठ दिन के लिए आपका ट्रैफिक प्रिपेयर हो रहा है, तो ये क्या है, कौन सा ट्रैफिक है? तो देखो काफी लोग सी के साथ, काफी लोग बी के साथ। देखिए अगर हम बात करते हैं 365 डेज के लिए तो हम लोग कहते हैं कि ये हमारा annually average daily traffic, traffic है। पूरे साल भर का हम लोगों ने क्या लिया है, एवरेज डेली ट्रैफिक को लिया है, तो हम इसे क्या बोलते हैं, एनुअल एवरेज डेली ट्रैफिक। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The traffic design in India is based on. अगर हम लोग ट्रैफिक डिजाइन कर रहे हैं इंडिया में तो कितने आर्ली वॉल्यूम के लिए हम लोग क्या करते हैं, डिजाइन करते हैं। दस आर्ली वॉल्यूम के लिए, ट्वेंटी आर्ली वॉल्यूम, थर्टी या फोर्टी फाइव के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। सभी स्टूडेंट्स बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेल डन। अब इस क्वेश्चन में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए कि ट्रैफिक हम लोग कितने डिजाइन करते हैं इंडिया में, कितने आर्ली वॉल्यूम के लिए। सभी लोग आंसर्स करें thirty hourly volume, very good.
आप लोगों का आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आप लोगों का राइट आंसर। अब एक क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि ज्योमेट्रिक डिजाइन के लिए आप लोग कितनी परसेंटाइल स्पीड को लेते हैं, तो हम लोग कहते हैं कि 98 परसेंटाइल स्पीड को हम लोग जनरली लेते हैं। क्या लेते हैं? 98 परसेंटाइल स्पीड। बहुत अच्छे सभी लोग। आगे चलते हैं 20 के साथ। The speed at any instant of time is called. एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन के लिए, कहने का मतलब at any instant of time मतलब कि एक पर्टिकुलर टाइम फिक्स ड्यूरेशन के लिए हम लोग स्पीड को लेना चाह रहे हैं। तो ये स्पीड हमारी कौन सी है? ये हमारी रनिंग है, ट्रैवल स्पीड है, स्पॉट स्पीड है या स्पेस स्पीड है। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करो इस क्वेश्चन को। बहुत अच्छे। मानू राजपूत जी, जितेंद्र मीना जी, वर्षा जी, शानदार जी, रवि जी, अजय जी, दीपक जी, ठीक है, अनीश कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ एंड काफी स्टूडेंट्स आज नए भी है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताओ कि आप लोगों का क्या आंसर जाना चाहिए। एक पर्टिकुलरली इंस्टेंट ऑफ टाइम में हम लोगों को कौन सी स्पीड देखने को मिलती है? स्पॉट स्पीड के साथ, वेरी गुड। स्पॉट स्पीड आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। अगर आपसे बोला जाता है कि ये स्पॉट स्पीड को हम लोग किसमें, कौन सा इंस्ट्रूमेंट इसके लिए यूज करते हैं, तो हम लोग कहते हैं एनास्कोप आप लोग यूज करते हैं। तो right answer option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Which of the following equation is correct? इनमें से कौन सी इक्वेशन आप लोगों की करेक्ट है? अब ये क्यू क्या है, के क्या है, वी क्या है, ये तो खुद ही आप लोगों को समझना पड़ेगा। क्वेश्चन बस इतना ही दिया गया है। अब आपको बताएं कि Q आप लोगों से कैपेसिटी बोला गया है, अगर K की बताएं तो K आप लोगों को डेंसिटी है और V आपका वेलोसिटी है। वैसे बताना नहीं है क्योंकि आप लोगों को इसके ऑप्शन से ही समझना है कि क्या दिया गया है। तो पवन जी, उर्वशी जी, शानदार जी, अभिषेक कुमार जी, सोविक जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड, बहुत अच्छे। अब इस क्वेश्चन में आंसर्स क्या करेंगे आप लोग? Which of the following statement is correct? कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है? देखो आप लोगों को पता है कि अगर हम लोग बात करें तो कैपेसिटी इज इक्वल्स टू हमारे पास क्या होता है? कैपेसिटी इज इक्वल्स टू हमारे पास वेलोसिटी इनटू डेंसिटी होता है। क्या होता है? Capacity is equals to velocity into density होता है। और कैपेसिटी को अगर हम लोग क्यू टर्म से डिनोट कर दिया, वेलोसिटी को वी से और डेंसिटी हमारा के हो गया, तो आंसर हमारा क्या चला जाएगा? ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? वेरी गुड, बहुत अच्छे, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इफ द जैम डेंसिटी आप लोगों को दिया है 145 व्हीकल्स पर किलोमीटर और वेलोसिटी हमें दिया है 60 किलोमीटर पर आवर, तो कैपेसिटी फ्लो क्या होगा? देखते हैं सबसे पहले कौन आंसर्स करके बताएंगे। ठीक है, तो सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करेंगे। आप लोगों ने वीडियो को लाइक भी करना है और आंसर्स भी करके बताना है। देखते हैं कैपेसिटी फ्लो में राइट आंसर्स किसका जाएगा।
तो टांडव गुरु जी, तमन्ना जी, अनिश कुमार जी, अदनान जी, अजय जी, ठीक है, वैभव जी, श्यानदास जी, अर्जुन जी, सनोज जी, वेरी गुड, बहुत अच्छे। इस क्वेश्चन में आंसर्स करो कि क्या आंसर्स आप लोगों का जाना चाहिए। 22 का ए मार्क कर रहे हैं, क्या ए ही आंसर्स राइट होगा? देखो कैपेसिटी फ्लो की बात कर रहे हैं तो V S F into K J divided by four, ये आप लोगों का कैपेसिटी फ्लो होता है। और ये जब अगर हमारा कैपेसिटी फ्लो होता है तो आप लोगों को पता है कि वेलोसिटी हमारी 60 किलोमीटर पर आवर, के जे की बात करें तो 145 व्हीकल्स पर किलोमीटर डिवाइडेड बाय 4 आप लोगों का जाएगा। सॉल्व करेंगे यहाँ से तो क्या आंसर आ रहा है, 2175, 2175 व्हीकल्स पर आवर। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। और जैसे कि मैं आप लोगों को बता भी चुकी हूँ कि हम लोग 50 क्वेश्चंस सिविल के करेंगे, देन 10 क्वेश्चन हम लोग करंट अफेयर्स के करेंगे लास्ट में। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Traffic symbols are classified into how many categories. जितने सिंबल्स हमारे पास होते हैं इनको कितनी कैटेगरीज में डिवाइड करा गया है? 1, 2, 3, 4। देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं, किसकी तैयारी एक लेवल ऊपर चल रही है। इसको 5 स्टार्स मार्क करोगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और नोट डाउन कर लेना, पेपर में आपके छपेगा। आंसर्स करो इस क्वेश्चन को, क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का? देखो आपसे ट्रैफिक सिंबल्स पूछा गया है तो ट्रैफिक सिंबल्स में डिफरेंट टाइप्स के आपके ट्रैफिक सिंबल्स होते हैं। आपसे पूछा गया है कितने टाइप्स के होते हैं, क्या करेंगे आंसर्स? 10 क्वेश्चन राजस्थान जीके के नहीं है, 10 क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स के हैं। आंसर्स करें। सी आंसर्स आ रहा है भाई 3, बहुत ही शानदार। इंफॉर्मेटरी साइन आप लोगों को देखने को मिलता है, क्या देखने को मिलता है? इंफॉर्मेटरी साइन आपका कॉशनरी साइंस कह सकते हैं हम लोग, और mandatory signs. Answers option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर्स होगा। बहुत अच्छे सभी लोग, बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Give way sign is of, give way sign हमारा कौन से शेप का होता है? आंसर्स करें फटाफट से। गिव वे साइन हमारा ट्रायंगुलर शेप का होता है, सर्कुलर शेप का, ऑक्टागोनल शेप का, हेक्सागोनल शेप का। Answers please fast. Very good. आज जिन भी स्टूडेंट्स ने वीडियो को लाइक नहीं करा है सभी लोग वीडियो को लाइक भी कर दें और आंसर्स भी करके बताओ। यहाँ पे क्या आंसर्स करना चाहिए? बिल्कुल लास्ट में रिवाइज भी करा देंगे भाई, बिल्कुल सब करा देंगे। आंसर्स करो यहाँ पे। गिव वे साइन में क्या आंसर्स मार्क करोगे? कैसे शेप का होता है? ट्रायंगुलर शेप का। वेरी गुड। अगर हम लोग बात करें ट्रायंगुलर शेप या हम लोग कहें इन्वर्टेड ट्रायंगल कहें तो ज्यादा अच्छा है। अब इन्वर्टेड ऑप्शंस में नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, ट्रायंगुलर शेप को ही करेक्ट आंसर्स मार्क करेंगे। ये हमारा गिव वे का साइन है। 25वें क्वेश्चन के साथ चलते हैं। अगर कलर एंड ऑर्डर दोनों को रिमूव करना है तो हमारे पास यहाँ पे कौन सी ऐसी मेथड्स है जो कि कलर और ऑर्डर दोनों को रिमूव कर देती है? क्या हमारे पास एड्सॉर्प्शन है, सेडिमेंटेशन, फिल्टरेशन, कोगुलेशन। अब देखते हैं कौन इसको करेक्ट आंसर्स करके बताते हैं।
आंसर्स करके बताएँ फटाफट से कि आप लोगों का क्या आंसर जाना चाहिए। कलर एंड ऑर्डर दोनों को अगर रिमूव करना है तो आप लोगों के पास यहाँ पे ऐसी कौन सी मेथड है जिससे कलर और ऑर्डर रिमूव हो जाता है? आंसर्स करें। देखिए, अगर हम लोग कलर एंड ऑर्डर की बात करें तो कलर एंड ऑर्डर में हमारा क्या रिमूव होता है, किससे रिमूव करते हैं? देखिए तो सी आंसर आ रहा है अनुज कुमार जी का ए आंसर आते हुए, अंकित अग्रवाल जी का ए आंसर, वेरी गुड, शानदार जी का एड्सॉर्प्शन, वेरी नाइस। तो भाई जितने भी एड्सॉर्प्शन के साथ हैं वो बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। कलर एंड ऑर्डर दोनों को रिमूव कर पा रहा है तो ये एड्सॉर्प्शन, और कहने का मतलब हम लोग क्या कहते हैं कि एक्टिवेटेड कार्बन्स को हम लोग जनरली प्रेफर करते हैं, एक्टिवेटेड कार्बन्स को हम लोग प्रेफर करते हैं जिससे कि हमारी एड्सॉर्प्शन की प्रोसेस होती है और हमें कलर और ऑर्डर हमारा आसानी से रिमूव हो सकता है। तो right answer is option number A. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Span to the depth ratio को हम लोग क्या कर रहे हैं, लिमिट कर रहे हैं according to the I S 456। In order to ensure, किसके लिए, क्या इंश्योर करने के लिए हम लोग स्पैन से स्पैन टू डेप्थ रेशियो को लिमिट रखते हैं। जैसे कि हम लोगों ने देखा भी है बीम के केसेस में, सिंपली सपोर्टेड बीम के केसेस में span to depth ratio, cantilever के केस में, कंटिन्यूअस के केस में, ऐसा हम लोग क्यों करते हैं? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाओगे कि टेंसाइल क्रैक विड्थ हमारी बिलो लिमिट रहेगी, या बी के साथ जाओगे, या सी के साथ, या डी के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। आंसर्स करके बताएँ फटाफट से आप लोगों का क्या आंसर जाना चाहिए। डी आंसर्स करें, बहुत अच्छे। तो जो हमारा स्पैन टू डेप्थ रेशियो होता है जिसमें हम लोग 7 20 26 कहते हैं, इससे हम लोग क्या कर रहे हैं कि हमारा जो डिफ्लेक्शन है एक वो हमारे लिमिटिंग वैल्यू जितनी हमारी डिफ्लेक्शन कैलकुलेट होके आती है उससे क्या रहे, कम ही रहे। आगे चलते हैं 27 के साथ। In using the data from a plate bearing test for determining the modulus of subgrade reaction. पहली बात आपको ध्यान रखना है कि प्लेट बियरिंग टेस्ट हम लोग यूज करते हैं और इसमें हम लोग क्या फाइंड आउट करते हैं, मॉड्यूलस ऑफ सबग्रेड रिएक्शंस के को आप लोग फाइंड आउट करते हैं। आपसे बोला गया है the value of settlement to be use. आप लोग स्टैंडर्ड कौन सी वैल्यू को यहाँ पे यूज करते हो, 1.25 के साथ जाओगे, 2.50, 3.75 या 1.75। फटाफट से आंसर्स करें सभी स्टूडेंट्स। देखो आप लोगों को पता है कि प्लेट लोड टेस्ट की अगर हम लोग बात करते हैं तो K is equal to हमारे पास क्या होता है, P अपॉन डेल्टा होता है। और ये डेल्टा हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, कितना हमारा डिफ्लेक्शन हो रहा है यहाँ पे। आंसर्स ए के साथ जाते हुए बहुत ही शानदार। इसको हम लोग 1.25 mm कह दें या हम लोग इसे क्या कह दें, या इसे हम लोग 0.125 सेंटीमीटर कह दें, बात एक ही है। आंसर ऑप्शन नंबर ए के साथ।
अभी आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन भी मैं शेयर कर दूं कि ईपीएल में आप सभी स्टूडेंट्स रजिस्टर हो जाएं। सबसे पीछे सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट ही रह रहे हैं, इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट्स ने भी कर लिया है रजिस्टर और आप ही लोगों ने रजिस्टर नहीं करा है, ठीक है। तो आप लोगों ने रजिस्टर करना है ईपीएल में, फ्री ऑफ कॉस्ट आपका रजिस्ट्रेशन है। आपने जस्ट EAD ONLINE CLASSES app को डाउनलोड करना है और रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर आप लोग करेंगे, उसके बाद आप लोगों का पहला राउंड टेक्निकल राउंड ही है और उसमें टॉप 11 स्टूडेंट्स के लिए प्राइज मनी भी है। उसके बाद सेमीफाइनल और फाइनल है और सेमीफाइनल और फाइनल राउंड में आपका क्या है, आपका नॉन टेक्निकल है दूसरी ब्रांचेस के साथ। क्लियर है? तो होप्स हो कि आप सभी स्टूडेंट्स रजिस्टर कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के लिए EAD ONLINE CLASSES app को डाउनलोड करोगे, वहां पे आ रहा है ईपीएल। आप लोगों को रजिस्ट्रेशन का लिंक टेलीग्राम ग्रुप में कितनी बार दे दिया है और अब आप पूछ रहे हो कि रजिस्ट्रेशन कैसे करें। चलो ठीक है, और कब से है इसकी डेट को कुछ ही दिन आपको आज या कल, कल में आपकी फाइनलाइज हो जाएगी कि कब से है आप लोगों का। पहले रजिस्टर तो कर लो आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन में, one of the disadvantages of the traffic signal is. Traffic signal का एक वन ऑफ द डिसएडवांटेजेस हम लोगों को देखने को मिलता है, बाकी तो सब चीज सही है लेकिन एक डिसएडवांटेज देखने को मिलता है। क्या है वो डिसएडवांटेज, फटाफट से आंसर्स करो। नहीं, थ्री टाइप्स के ही होते हैं भाई, थ्री टाइप्स के ही होते हैं। अगर हम लोग मेनली कहें तो इंफॉर्मेटरी तीन ही आप लोगों के होते हैं। इस क्वेश्चन को आंसर करके बताओ कि one of the disadvantages of the traffic signal, traffic signal का हम लोगों को क्या देखने को मिलता है। देखो ये प्रोवाइड ऑर्डरली मूवमेंट, ये इंटरसेक्शन में एक ऑर्डर से मूवमेंट हो रहा है तो ये तो अच्छी बात है, ये एडवांटेज में आ गया। क्वालिटी ऑफ ट्रैफिक फ्लो हमारी इंप्रूव हो रही है, ये भी एडवांटेज हो गया। ट्रैफिक हैंडलिंग कैपेसिटी भी हमारी इंक्रीज हो रही है, ये भी हमारा एडवांटेज हो गया। तो यहाँ पे डिसएडवांटेज क्या हो गया कि हमारे पास क्या हो गया, कोलिजन यहाँ पे इंक्रीज हो गया, क्योंकि ट्रैफिक सिग्नल में आप लोग देखते भी हैं कि सबसे ज्यादा जाम हमारा कहाँ पे लग रहा है, ट्रैफिक सिग्नल के पास लग रहा है, तो ये कोलिजन हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। I S 800 के अकॉर्डिंग अगर बात करते हैं तो कितना स्लेंडरनेस रेशियो हम लोगों को देखने को मिलता है कंप्रेशन मेंबर के केसेस में, जब हमारा डेड लोड और सुपर इम्पोज लोड हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो आंसर्स करके बताओ कि 180 के साथ जाओगे, 250 के साथ, 300 के साथ या 400 के साथ। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें।
आंसर्स करके बताएं कि सभी लोग कि इसका आंसर्स आप लोगों का क्या जाएगा। ठीक है, तो 50 के बाद, 50 क्वेश्चंस के बाद हम लोग 10 क्वेश्चन क्या करेंगे, टेक्निकल के करेंगे। आंसर्स करें फटाफट से। आंसर जा रहा है 180 के साथ, वेरी गुड। अगर हम लोग dead load and super impose load की बात करते हैं तो स्लेंडरनेस रेशियो हमारा 180 होता है। यहाँ पे अगर विंड लोड आप लोगों का कंसीडर नहीं किया गया, अदरवाइज क्या होता, 250 होता अगर विंड लोड के साथ कंसीडर किया गया होता। क्लियर है? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Group symbols assign to silty sand और क्ले सैंड के लिए हमारे पास कौन सा ग्रुप सिंबल है? तो ऑप्शन नंबर ए के साथ मार्क करोगे, बी के साथ, सी के साथ या डी के साथ। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेरी नाइस। अब इस क्वेश्चन में आप लोगों का क्या आंसर जाना चाहिए, सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करके बताएं। ए आंसर्स के साथ जा रहे हैं। देखो सिल्टी सैंड, आप सिल्टी सैंड और क्ले सैंड की बात करें तो सैंड का सिंबल पहले आएगा, सिल्टी का बाद में आएगा। क्ले सैंड का सैंड का पहले आएगा, क्ले का बाद में आएगा। अगर ऐसे देखें तो हमारे पास क्या आएगा, सैंड की हम बात करें एस, सिल्टी की बात करें एम, सैंड की बात करें एस, क्ले की बात करें सी, तो S M N S C, इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का राइट आंसर होना चाहिए। यस और नो? आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब metal shaft, very very important question, और ये आपका इंजीनियरिंग सर्विसेज का क्वेश्चन है। इसके लिए आप लोगों को एक मिनट का टाइम देते हैं, होप सो कि आप लोग कैलकुलेट करेंगे इसे। तो देखो क्या बोला गया है, a metal shaft of solid circular section rotates at 160 RPM and is subjected to a torque of 1500 Newton meter. What is the power? सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन को। अब बैक टू बैक 3 से 4 क्वेश्चन आप लोगों के इंजीनियरिंग सर्विसेज के हैं, बहुत ही शानदार क्वेश्चन। सभी लोग आंसर्स करके बताएं। आंसर्स आ भी चुका है। देखो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि what is the power, तो इसको कैलकुलेट करते हैं। मैंने आप लोगों को ये वाला फॉर्मूला बहुत बार बताया है कि T इंटू ओमेगा आप लोग कर देंगे, और T हमारे पास 1500 न्यूटन मीटर आ गया, ओमेगा हमारे पास क्या आ गया 2 पाई एन अपॉन 60, तो हम लोग कहेंगे 2 पाई एन की बात करें तो 160 आप लोगों का आ जाएगा, ठीक है, 2 पाई एन अपॉन 60 आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा 10 की पावर माइनस थ्री कर दोगे आप लोग किलो वाट में करने के लिए। तो यहाँ से हम लोग कैलकुलेट करें तो हमारे पास 8 पाई आ रहा है। इसका मतलब जो राइट आंसर आप लोगों का जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। बहुत ही शानदार भाई, सोविक जी, दिनेश जी, काफी लोग 8 पाई के साथ, सौमिक जी वेरी गुड। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब देखो ये क्वेश्चन भी आप लोगों का इंजीनियरिंग सर्विसेज का बहुत अच्छा क्वेश्चन। अब बैक टू बैक 2 से 3 से 4 क्वेश्चन आप लोगों के इंजीनियरिंग सर्विसेज के हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चन। देखो यहाँ पे बोला गया है a thin cylindrical tube with close end is subjected to longitudinal stress आप लोगों को दे रखा है, हुप स्ट्रेस दे रखा है और शेयरिंग स्ट्रेस दे रखा है। आप लोगों से पूछा क्या गया है फिर यहाँ पे, आप लोगों से पूछा गया है कि हम लोगों को बताओ कि कंबाइंड स्ट्रेसेस हम लोगों को यहाँ पे कितना देखने को मिलता है। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए। तो देखो, अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास क्या होता है, अगर हम इसके स्ट्रेसेस की बात करते हैं तो सिग्मा वन अपॉन टू का कंबाइंड स्ट्रेस की बात करें का होल स्क्वायर प्लस आप लोगों के पास क्या होता है, टाउ स्क्वायर हमारे पास होता है। और यहाँ से इसे सॉल्व करेंगे तो सिग्मा वन लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस मतलब कि हमारे पास सबसे मैक्सिमम सिग्मा वन यही है, माइनस टू आप लोगों का आ जाएगा अपॉन टू का whole square plus tau square. Shearing stresses आप लोगों को कितना दिया है, आठ न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हमारा दिया है। यहाँ से सॉल्व करोगे ये छह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर, तो यहाँ पे thirty six plus sixty four hundred, इसका मतलब दस आप लोगों का आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का राइट आंसर। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से बोला गया है कि क्लोज कॉइल्ड हमारी हेलिकल स्प्रिंग है, राउंड स्टील वायर्स हम लोगों को इसमें देखने को मिल रहे हैं, पांच एम एम का डायमीटर है, हैविंग बारह कंप्लीट कॉइल्स, मतलब एन हमको बारह दे दिया। मीन डायमीटर की बात करें तो पचास एम एम मीन डायमीटर दे दिया। एक्सियल लोड की बात करें तो सौ न्यूटन दे दिया। मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी हमें अस्सी गीगा पास्कल दी है। बोला गया है कि स्प्रिंग का डिफ्लेक्शन कैलकुलेट करो। तो आप लोगों को पता होगा कि डिफ्लेक्शन की अगर हम लोग बात करते हैं तो 64 W R cube N upon हमारे पास होता है सी डी की पावर फोर। सी क्या है? मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। अब रखो यहाँ पे वैल्यू, देखो 64 आया, मल्टीप्लाई बाय डब्ल्यू की अगर हम लोग बात करते हैं तो लोड हमारा एक्सियल लोड 100 न्यूटन का दिया गया है, मल्टीप्लाई बाय आर क्यूब की बात करें तो पांच एम एम का डायमीटर दिया गया है। इसका मतलब अगर हम इसे चेंज करते हैं तो हमारे पास 25 का होल क्यूब आ जाएगा। और इसी तरीके से एन की अगर हम बात करें तो एन हमारे पास 12 आ गया। मीन डायमीटर हमें 50 एम एम दिया है तो 25 एम एम आर आ गया। और सी की बात करें तो मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी 80 इंटू टेन क्यूब में हम लोग कर सकते हैं इसको, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय डी की पावर फोर की बात करें तो आपका स्मॉल डायमीटर कितना है, पांच है, तो स्मॉल डायमीटर पांच की पावर फोर आ गया। यहाँ से इसको आप लोग सॉल्व करेंगे, इजी है। देखो ये 25 का क्यूब हो रहा है, ये 5 की पावर 4 हो रहा है, ये तो आराम से कट जाएंगे। और जब आप लोग इसे यहाँ से कैलकुलेट करोगे तो हमारे पास 24 एम एम आएगा। इसका मतलब राइट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी जाएगा। और जब ये फॉर्मूला आप लोगों को याद होगा तो ऑटोमेटिक इसका ऑब्जेक्टिव ऐसे भी पूछा जाता है कि अगर हम लोगों से बोला जाता है कि डिफ्लेक्शन ऑफ द स्प्रिंग क्या है, तो आप लोगों का आंसर होगा 64 W R cube N upon C D की पावर 4, जहां पे डब्ल्यू आप लोगों का जितना एक्सियल लोड हम लोगों को देखने को मिल रहा। आर की बात करें तो आर आप लोगों का जितना हमारा मीन डायमीटर है उसका हाफ कर दोगे, और एन हमारी कितनी नंबर ऑफ कॉइल्स, साथ ही साथ सी मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी और डी की पावर 4 की अगर हम बात करें तो डी आप लोगों का डायमीटर आ जाएगा जो वायर का डायमीटर है, स्टील वायर्स का। तो यहाँ से आंसर्स करेंगे तो आप लोगों का आंसर आएगा 24 एम एम।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ चलते हैं। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन, सभी लोग आंसर्स करें। ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन और बहुत इजी क्वेश्चन है। आपसे बोला गया, देखो मैं आप लोगों को हिंट देती हूँ, थ्री क्लोज कॉइल्ड मतलब तीन क्लोज कॉइल्ड आप लोगों की है और दो आप लोगों की ओपन कॉइल्ड है। कहने का मतलब पाँच हमारे पास कॉइल्ड है, स्प्रिंग्स है। तो हम लोगों से बोला गया है कि ये सारी की सारी हमारी सीरीज में कनेक्टेड है, तो ओवरऑल स्टिफनेस क्या होगी। और मुझे उम्मीद है कि इसका आंसर्स आप ही लोग करके बताएँगे और वो भी बहुत जल्द। देखते हैं सबसे पहले कौन आंसर्स यहाँ पे राइट मार्क करते हैं। सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए और आप ही लोग आंसर्स करेंगे। देखो आप लोगों को बोला है थ्री कॉइल, तो आपका एक कॉइल, दो कॉइल, तीन कॉइल, चार कॉइल, पाँच कॉइल, इस तरीके से K one, K two, K three, K four, K five की तरह हम लोगों को कॉइल देखने को मिल रही है। बोला गया सीरीज में तो ओवरऑल स्टिफनेस आंसर्स देखते हैं सबसे पहले कौन मार्क करते हैं। देखिए तो आंसर जा रहा है ऑप्शन नंबर बी के साथ और काफी लोग डी के साथ। बहुत ही शानदार। तो भाई जो बी के साथ जा रहे हैं वो बहुत ही शानदार आंसर्स कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम लोग वन अपॉन के इक्विवेलेंट करें तो हमारे पास सब क्या दे रखा है, K one, K two, K three, K four, K five, और इन सबको हमारी इक्वल स्टिफनेस बोला गया है जो कि के है। और जब ऐसा है तो one upon K plus one upon K plus one upon K plus one upon K plus one upon K हो जाएगा पांच बार। करेंगे यहाँ से सॉल्व तो हमारे पास क्या आ गया, के अपॉन फाइव आ गया है। अगर हम यहाँ से के इक्विवेलेंट को कैलकुलेट करते हैं तो राइट आंसर आप लोगों का क्या चला जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का राइट आंसर होगा। बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ सभी स्टूडेंट्स आगे चलते हैं। अब देखते हैं भाई इसको कौन करेक्ट करते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन को हर बार गलत कर रहे हो। Which of the following instrument is used either to enlarge और reduce a plan already drawn. आपका प्लान क्या है, ऑलरेडी ड्रॉ करा हुआ है, और अगर ऑलरेडी करा हुआ है प्लान आपका ड्रॉ, उसको हम लोगों ने एनलार्ज करना है, बड़ा करना है और रिड्यूस करना है, तो ईडोग्राफ के साथ जाओगे, बॉक्स सेक्सटेंट के साथ, माइनिंग डायल के साथ, या नन ऑफ द अबव आप लोग आंसर्स करोगे। तो प्रताप जी, रवि जी, सौमिक जी, अनुज कुमार जी, नीतीश कुमार जी, सोविक जी, विकास जी, कविता जी, सोनाली जी, इंजीनियर सौरभ सिंह जी, विवेक कुमार सिंह जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेरी नाइस। अब इस क्वेश्चन में आप लोगों का क्या आंसर जाना चाहिए, सभी लोग आंसर्स करके बताएँ। ईडोग्राफ के साथ आंसर्स कर रहे हैं, very good, well done. Answers क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर्स होगा। अब कैसे गलत कर सकते हो इसको, इसको कितनी बार हम लोग रिपीट कर चुके हैं। देखो ध्यान रखेंगे, पेंटाग्राफ का जो फंक्शन होता है वही सेम ईडोग्राफ का फंक्शन होता है। एग्जाम में आएगा तो सबसे पहले आप ही लोग राइट करके आओगे इस क्वेश्चन को, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।
The trap use for the water closet. Water closet में हम लोग कौन से ट्रैप को यूज करते हैं? Gully trap, P trap, interceptive trap, anti siphon trap. Answers mark करके बताओ। देखो आज जो हम लोगों ने क्वेश्चन बोला था वो कोई दूसरा क्वेश्चन था जिसमें कि इंटरसेप्टिव ट्रैप आप लोगों का आंसर था, लेकिन जब आप लोग वाटर क्लोजेट की बात करते हैं तो क्या आंसर्स मार्क करोगे 36 में? देखिए अगर हम 36 में बात करें तो आंसर क्या जाएगा? पी ट्रैप आप लोगों का आंसर जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें कि वाटर क्लोजेट की अगर हम बात करें इन इंडिया में अगर हम बात करें तो हम लोग पी ट्रैप को ही यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लेन टेबल की बात करें, size of the plane table, तो क्या आंसर्स करोगे? 750 बाई 900, 600 बाई 750, 450 बाई 600, 300 बाई 450। तो प्लेन टेबल का साइज क्या होता है? आंसर्स देखो, अगर हम लोग प्लेन टेबल की साइज की बात करें तो राइट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी में जाएगा, जिसमें हम लोग 600 बाई 750 आंसर्स मार्क करेंगे। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ 38। अगर ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस 250 मीटर दी गई है, बोला गया है कि डिजायरेबल लेंथ कैलकुलेट करके बताओ ओवरटेकिंग जोन की, तो क्या आंसर्स मार्क करोगे यहाँ पे? चलो आंसर्स करो। देखो ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस 250 है तो डिजायरेबल लेंथ आप लोगों का क्या होता है? 5 टाइम्स ऑफ द ओएसडी होता है। क्या होता है? 5 टाइम्स ऑफ the overtaking sight distance. तो जब आप लोगों की ओवरटाइम, ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस 250 मीटर है और डिजायरेबल लेंथ आप लोगों से पूछा गया है तो कैसे आंसर्स करोगे? 5 टाइम्स ऑफ द ओएसडी। और आप लोगों को पता है कि जिस तरीके से हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं तो किलोमीटर में है, तो क्या करोगे? 5 मल्टीप्लाई बाय 250 डिवाइडेड बाय 1000 कर लोगे और यहाँ से हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा आप लोगों का आंसर्स। आंसर्स करो फटाफट से कि 38 में क्या आंसर्स मार्क करोगे। ऑप्शन नंबर सी के साथ वेरी गुड, 1.25 आप लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर्स होगा। वेरी गुड, वेल डन, बहुत अच्छे। आगे चलते हैं 39 के साथ। Pick up the cohesive soil from the following. इसमें से कोहेसिव सॉइल हमारी कौन सी है? Red earth, clay, black cotton soil, compacted ground. तो आप सभी को पता है अगर कोहेसिव सॉइल हम लोगों से बोला जाए तो हमारा आंसर क्या जाएगा? ब्लैक कॉटन सॉइल हमारी सबसे ज्यादा कोहेसिव है, क्ले से भी ज्यादा, क्योंकि इसमें मोंटमोरिलोनाइट मिनरल हमको देखने को मिलता है, जिसकी स्वेलिंग एंड श्रिंकेज के साथ साथ इसकी एक्टिविटी या हम लोग बात करें कि इसकी हमको कोहेसिवनेस हमें इसमें सबसे ज्यादा देखने को मिलती है। आगे चलते हैं। Loess is a silty clay formed by the action of. Loess हमारी सिल्टी क्ले से क्या हो रही है? फॉर्म्ड हो रही है, तो ये हमारी किससे फॉर्म होती है? Water, glacier, wind, gravitational force. Answers.
तो वर्षा नेगी जी, तमन्ना जी, इंजीनियर सौरभ सिंह जी, सौमिक जी, अदनान जी, पायल जी, शक्ति जायसवाल जी, नितेश कुमार जी, अभिषेक कुमार जी, सभी लोग बहुत बेहतरीन आंसर्स के साथ, पायल चौधरी जी, अंकित अग्रवाल जी, वेरी गुड। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। लोइस की अगर हम बात करें तो ये हमें किससे देखने को मिलती है? विंड से देखने को मिलती है। Right answer option number C के साथ। आगे चलते हैं, सीपेज एग्जिट ग्रेडियंट की बात करें तो ये हमारा किस किस का रेशियो है? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाओगे कि टोटल हेड से लेके to the length of the seepage, या बी आंसर्स को राइट करोगे, या सी के साथ, या डी के साथ। आप सभी को पता है अगर आई एग्जिट की अगर बात होगी तो I exit is equal to हमारे पास होता है डेल्टा एच अपॉन एल हमारे पास होता है, जिसमें हम लोग कहते हैं कि head loss to the length of, इसका मतलब right answer option number D के साथ जाएगा। क्ले नहीं होगा भाई, ब्लैक कॉटन सॉइल होगा। मैम क्ले होना चाहिए। चलो 42, the earth pressures for the design of the bridge abutment is taken as. Bridge abutment के लिए हम लोग कौन से अर्थ प्रेशर्स के अकॉर्डिंग डिजाइन करते हैं? एक्टिव थ्रस्ट के, passive thrust, thrust at rest condition, none of the above. देखो ध्यान रखोगे, अगर हम लोग बाउंड्री वॉल्स की बात करते हैं तो बाउंड्री वॉल्स में हम लोग कहते हैं कि बाउंड्री वॉल्स आप लोगों की डिजाइन होती है एक्टिव, आपके एक्टिव थ्रस्ट, ठीक है, एक्टिव प्रेशर्स के according. Thrust at rest conditions की अगर हम बात करें तो ब्रिज एबिटमेंट्स हम लोग कहते हैं। पैसिव थ्रस्ट से हम लोग कोई भी इस कंडीशन में किसी भी रिटेनिंग वॉल को हम लोग डिजाइन नहीं करते हैं। तो राइट आंसर देखो एक्टिव थ्रस्ट आ रहा है, बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ आप लोग नन ऑफ द अबव भी आंसर जा रहा है, वेरी गुड। आंसर्स क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर्स होगा। 43, net ultimate bearing capacity of the footing embedded in a clay stratum. तो आप लोगों से पूछा गया है कि क्यू एन यू की वैल्यू हमें क्या देखने को मिलती है। देखो 50 क्वेश्चंस के बाद हमारे 10 क्वेश्चंस किसके हैं? करंट अफेयर्स के हैं। तो देखते हैं कि करंट अफेयर्स में आप लोग कितने आप लोगों ने कमांड बना रखी है। आंसर्स करो नेट अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी में। तो देखो हमें पता है कि क्यू एन यू को जब हम लोग कैलकुलेट करते हैं एट लास्ट तो हमारे पास क्या आता है? सी एन सी हमारे पास आता है। क्यू एन यू हमारे पास क्या आता है लास्ट में? सी एन सी आता है। तो क्या ये डेप्थ और साइज ऑफ फुटिंग पे डिपेंड करती है? बिल्कुल भी नहीं करती है। तो आंसर क्या जाएगा? Is independent of the depth and the width of the footing. Right answer is option number D. ये Q N U equals to C N C कहाँ से आता है? फॉर्मूले से आता है। पहले आप अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी को कैलकुलेट करते हैं, फिर Q N U is equal to Q U minus gamma D होता है। तो एट लास्ट हमें क्या देखने को मिलता है? सी एन सी देखने को मिलता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Well foundations are commonly use as foundation for the following structures. Well foundations आप लोगों की कौन से स्ट्रक्चर्स के लिए यूज होती है? फटाफट से आंसर्स करें, देखते हैं कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं।
सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, सोनाली जी, मानू राजपूत जी, मनोज यादव जी, सनोज जी, वेरी गुड, पवन जी, अदनान जी, प्रताप जी, बहुत अच्छे। चलिए कोई बात नहीं, देखो अगर नहीं भी आती है करंट अफेयर्स तो जब तक एग्जाम होगा तब तक तो करंट अफेयर्स भी तैयार हो जाएगा। जब टेक्निकल हम लोगों ने अच्छे से कर ही लिया है और मुझे उम्मीद है भाई आप लोगों ने स्टार्टिंग से पढ़ रहे हो, चार पांच महीने से हम लोग इतने क्वेश्चंस को कर रहे हैं, तो अब कहीं ना कहीं कुछ तो कमांड आप लोगों की बनी ही होगी और साथ ही साथ रिविजन करोगे तो बन ही जाएगी, अगर रिविजन नहीं करोगे तो फिर तो सभी कुछ बेकार ही है। आंसर्स करो 44 का। Bridges, very good, option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। 45 में चलते हैं। Cavitation is caused by, cavitation हम लोगों को देखने को मिलता है किससे? High velocity, low pressures, high pressures, high temperatures. Answers please fast. क्या आंसर जाएगा? देखो कैविटेशंस में हम लोग क्या कहते हैं, हमारे बबल्स फॉर्म हो जाते हैं। तो बबल्स कैसे फॉर्म होंगे? जब प्रेशर्स हमारा काफी कम हो जाएगा तो हमारे बबल्स फॉर्म हो जाएंगे, इसी को ही हम लोग कैविटेशंस कहते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, आइसोप्लेथ की अगर हम बात करते हैं तो आइसोप्लेथ हम लोगों को अपने मैप में क्या देखने को मिलता है? आइसोप्लेथ बहुत इंपॉर्टेंट है। आइसो हाइट की हम लोग बात करते हैं, आइसो हाइट तो हम रेनफॉल कहते हैं। आइसोप्लेथ हमारा क्या ऐसा है? आंसर करो फटाफट से। आइसोप्लेथ की हम लोग बात करते हैं तो हम लोगों को मैप में क्या देखने को मिलता है? Equal depth of the evapotranspiration. Answer option number C के साथ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेनिट्रेशन टेस्ट की अगर हम लोग बात करें बिटुमिन की, तो ये कितने टेम्परेचर्स में हम लोग कंडक्ट करते हैं? सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करो इस क्वेश्चन का। वेरी गुड, बहुत अच्छे सभी लोग, बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेरी नाइस। अब इस क्वेश्चन में आप लोगों का क्या आंसर जाना चाहिए? इसको गलत नहीं करेंगे। पेनिट्रेशन टेस्ट को हम लोग कहते हैं कितने टेम्परेचर्स में? 25 डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर्स में हम लोग इसे मेजर करते हैं। आगे चलते हैं 48 के साथ। Analytical lens provided in a tachometer. Tachometer में जो हमारे एनालिटिक लेंस होते हैं वो हमारे कौन से लेंस होते हैं? देखते हैं 48 में कौन आंसर्स करेक्ट करते हैं। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। सुरजीत सिंह जी, बिमल दास जी, नीतीश कुमार जी, धर्मेंद्र जी, अंकित अग्रवाल जी, सुब्रता जी, पायल जी, वैभव जी, अंकित जी, वेरी गुड। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी नाइस। अब इस क्वेश्चन का क्या आंसर्स होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग? देन फिर उसके बाद दो क्वेश्चंस आप लोगों के ओवर एंड देन फिर हमारे 10 करंट अफेयर्स चलेंगे। देखते हैं करंट अफेयर्स में क्या आप लोग आंसर्स मार्क करते हो। आंसर्स करो इस क्वेश्चन को 48 का। देखिए तो आंसर्स करने हैं कॉन्वेक्स के साथ, कुछ लोग कर रहे हैं प्लेनो कॉन्वेक्स, सभी लोगों के डिफरेंट डिफरेंट आंसर्स। देखिए तो सोविक जी का बी आंसर्स आ रहा है, दिनेश जी का बी आंसर्स, बाकी सब लोग ए के साथ। तो क्या आंसर्स होना चाहिए सोच के बताओ।
कॉन्वेक्स को आंसर्स मार्क करें या कॉनकेव को आंसर्स मार्क करें? आंसर जाएगा भाई कॉनकेव लेंस जो ए के साथ है, इसीलिए मैंने देखना चाह रही थी कि आप में से कौन-कौन आंसर्स को अलग करते हो। आंसर्स क्या जाएगा? कॉनकेव लेंस आप लोगों का आंसर जाएगा। तो यहाँ पे रवि जी का ए आंसर्स के साथ बहुत ही अच्छे, वेरी गुड। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Asphalt is a mixture of, asphalt हमारा किस किस का मिक्सचर है? Bitumen and inert material, bitumen और खनिज पदार्थों का, या बिटुमिन एंड एस्बेस्टोस, या सी के साथ जाओगे या डी आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन को। चलो आंसर्स करो कि एस्फाल्ट हमारा किस किस का मिक्सचर है। हम लोग क्या कहते हैं कि बिटुमिन और इनर्ट मटेरियल का हमें मिक्सचर देखने को मिलता है, तो right answer is option number A. बहुत अच्छे, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। 15, the specific gravity of bitumen is, bitumen की स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या है? आंसर्स करें 50 का, उसके बाद हम लोग 10 करंट अफेयर्स को करेंगे। आंसर्स करो specific gravity of bitumen. Bitumen and cement कह रहे हैं, बहुत अच्छे भाई, बिटुमिन एंड सीमेंट ही बताया मैंने आप लोगों को, एस्फाल्ट। आंसर्स करेंगे स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ बिटुमिन, हम लोग क्या आंसर्स मार्क करेंगे? ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। क्लियर है? चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम लोग जीके राउंड का। तो सभी लोग तैयार हो जाएँ जीके राउंड। देखते हैं कि 10 क्वेश्चन है आप लोगों के और ज्यादा टफ क्वेश्चन है भी नहीं, ठीक है। तो करंट अफेयर्स के आप लोगों के बहुत इजी क्वेश्चन है और मुझे उम्मीद है कि 10 में से 5-6 नंबर तो आप लोगों के जरूर आएँगे। 5 टू 6 मार्क्स तो वैसे भी आ जाते हैं तुक्के लगा के। चलो स्टार्ट करते हैं फटाफट से। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स करो। ओणम जो फेस्टिवल है वो आपके कौन से इंडियन स्टेट या कौन सी यूनियन टेरिटरी में हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। इंग्लिश में क्वेश्चन है, हिंदी में मैं बोलूँगी तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो देखो ओणम हमारा क्या है, फेस्टिवल है, त्योहार है, इसको कौन से इंडियन स्टेट में मनाया जाता है? आसाम, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटका। फटाफट आंसर्स करो। आंसर्स आ रहे हैं ऑप्शन नंबर बी के साथ। देखो मुझे उम्मीद से भी बेहतर हो आप लोग। क्या आंसर्स करेंगे यहाँ पे? आंसर्स करें केरला के साथ। क्या केरला ही आंसर जाना चाहिए? बहुत अच्छे, ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। अगर हम ओणम की बात करते हैं तो ओणम कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? केरला में। वेरी गुड, बहुत ही शानदार। देखो आपका मुझे उम्मीद थी कि आप लोग करेक्ट आंसर्स करोगे। नेक्स्ट, इंदिरा 2020, ये हमारी नेवल एक्सरसाइज है। इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में इंदिरा की जाती है? इंदिरा नेवल एक्सरसाइज होती है आप लोगों की, तो ये चाइना के साथ की जाती है, श्रीलंका के साथ की जाती है, यूएसए के साथ या रशिया के साथ। आंसर्स करो फटाफट से।
सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी नाइस। अब यहाँ पे क्या आंसर जाना चाहिए कि इंदिरा जो नेवल एक्सरसाइज है वो किसके बीच में होती है? तो देखो श्रीलंका के साथ आंसर्स मार्क कर रहे हैं, क्या श्रीलंका ही राइट आंसर जाएगा? तो यहाँ पे देखिए तो प्रताप जी का डी आंसर आ रहा है भाई, बहुत अच्छे। रसिया के साथ हमें देखने को मिलती है, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इलेक्शन कमिश्नर, हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के इलेक्शन कमिश्नर किसे अपॉइंट किया गया है? अमिताभ कांत, अजय भूषण पांडे, देबाशीष पांडे, राजीव कुमार। तो इलेक्शन कमिश्नर पहले आप लोगों के अशोक लवासा, अब नेक्स्ट किसको अपॉइंट किया गया? आंसर्स करके बताओ फटाफट से। बहुत अच्छे सभी लोग। थर्ड क्वेश्चन में क्या आंसर्स मार्क करोगे? आंसर जाएगा Rajiv Kumar, option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। अगर हम लोग बात करें तो हम लोग कहते हैं कि पहले इसमें कौन थे? अशोक लवासा थे। उसके बाद हम लोगों को क्या देखने को मिल रहे हैं? राजीव कुमार। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Who is the set to become the first non white person to features on a British coin? British में, ब्रिटेन में अगर हम लोग बात करें तो वहां पे सिक्का जारी किया गया है। वो सिक्का में फर्स्ट जो नॉन व्हाइट पर्सन है वो कौन से हैं? तो बाबा साहेब अंबेडकर, महात्मा गांधी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी या सरदार वल्लभ भाई पटेल। क्या आंसर्स होना चाहिए आप लोगों का? बहुत अच्छे सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ कर रहे हैं आप लोग, वेरी गुड वेरी नाइस। अब यहाँ पे आंसर्स करके बताओ कि ब्रिटेन में हमारा कौन सा सिक्का जारी हुआ है और किन किन कौन वहां पे ऐसे पर्सन है। आंसर्स वेरी गुड भाई, अजय कुमार जी का बी आंसर्स, रवि मौर्य जी का बी आंसर्स, बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ, और सभी लोग सी के साथ भी जा रहे हैं। सतीश सिंह जी बी के साथ, Tamanna ji Mahatma Gandhi, very good, option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर्स। मुझे उम्मीद थी जब आप लोग सिविल पढ़ सकते हैं तो करंट अफेयर्स में तो आप लोग क्या करेंगे, बहुत अच्छा करेंगे अगर पढ़ने में आ गए तो। अब हम लोग आगे चलते हैं। When is the Sanskriti days 2020 celebrated? The Sanskriti दिन, अगर हम बात करते हैं संस्कृति दिवस, तो 2020 में कब सेलिब्रेट किया था? अगस्त 3, अगस्त 4, अगस्त 5, अगस्त 6। सभी लोग आंसर्स करो फटाफट से। इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाना चाहिए? फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर्स करोगे अगस्त 3, 3 अगस्त को हमारा संस्कृति डे, ठीक है, संस्कृति दिन हमारा निश्चित किया गया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अच्छा, इस क्वेश्चन को तो सभी लोग करेक्ट करेंगे भाई। Which is the first Indian state या oblique union territory to launch a dedicated plasma bank to treat COVID 19 patients? आप लोगों से बोला गया है कि सबसे पहले प्लाज्मा बैंक हम लोगों को कौन से इंडियन स्टेट या कौन से केंद्र शासित प्रदेश में देखने को मिलता है? केरला, महाराष्ट्र, न्यू दिल्ली, उत्तर प्रदेश। इसको तो आप लोग करेक्ट करोगे।
बहुत अच्छे। तो वैभव जी, सोनाली जी, अजय कुमार जी, सौमिक जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। अब देखो आंसर्स करने के लिए देखो करंट अफेयर्स में इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट्स ने भी ज्वाइन कर लिया, बहुत ही शानदार। इस क्वेश्चन को आंसर्स करके बताएँ कि आप लोगों का क्या आंसर जाना चाहिए। डेली आंसर्स करते हुए आप लोग बहुत ही शानदार। देखो अगर प्लाज्मा बैंक की हम लोग बात करते हैं तो प्लाज्मा बैंक आप लोगों को कौन सी में देखने को मिल रहा है? न्यू दिल्ली में हम लोगों को देखने को मिल रहा है। और प्लाज्मा थेरेपी की अगर बात करें तो महाराष्ट्र में। आगे चलें, next question, Which state government is set to launch the Kill Corona campaign? अगर हम बात करें कि कोरोना वायरस जो आप लोगों का स्प्रेड हो रहा है, इसके लिए किल कोरोना करके एक मुहिम लॉन्च करी है, कह सकते हैं। तो ये बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, क्या आंसर्स मार्क करोगे आप लोग? फटाफट से आंसर्स करें। बहुत अच्छे। आराधना कुमारी जी, वर्षा नेगी जी, तमन्ना जी, पायल जी, प्रमोद कुमार जी, सत्यन जी, सभी लोग बहुत शानदार आंसर्स के साथ। वेरी गुड, वेरी नाइस। इस क्वेश्चन का क्या आंसर्स करोगे? और देखो आप लोगों की, हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग 50 क्वेश्चंस टेक्निकल करके 10 हम लोग करंट अफेयर्स को करेंगे। और साथ ही साथ डेली आप लोगों की 9 बजे क्लास होती है उमेश सर के साथ, जिसमें कि सर एसएससी जेई को टारगेट करते हुए जीके करा रहे। हम तो जस्ट 50 क्वेश्चन सिविल को करने के बाद 10 क्वेश्चन थोड़ा सा रिफ्रेश होने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, करंट अफेयर्स को कर रहे हैं। आंसर्स करो सेवेंथ क्वेश्चन में, आंसर्स करें एमपी, बहुत ही शानदार भाई, मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में ये चलाया गया है किल कोरोना, कोरोना। आगे चलते हैं एट्थ क्वेश्चन के साथ। काजीरंगा नेशनल पार्क, इसको तो सभी लोग करेक्ट करेंगे। काजीरंगा नेशनल पार्क की अगर बात करते हैं तो ये हमारे कौन से राज्य में आपका लोकेट होता है? सिक्किम, आसाम, मणिपुर, मेघालय। तुक्का मारा, चलिए तुक्के भी करेक्ट हो रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है भाई, एग्जाम में भी आप लोग के तुक्के ही लग जाए। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो, काजीरंगा में आप लोग क्या आंसर्स मार्क करोगे? ठीक है, और देखो वीडियो को लाइक भी करो, शेयर भी करो। देखो स्टूडेंट्स बोल रहे हैं आपसे, बहुत अच्छे भाई। इस क्वेश्चन को आंसर करके बताओ कि काजीरंगा नेशनल पार्क आपका क्या जाएगा? आसाम, वेरी गुड। आसाम में हमें काजीरंगा नेशनल पार्क देखने को मिलता है, option number B right answers. Nine question में चलते हैं, इनकम टैक्स डे, आयकर दिवस आप लोगों का कब सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया में? 23 जुलाई, 24 जुलाई, 25 जुलाई, 26 जुलाई। बहुत अच्छे सभी लोग, बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। EAD Archana ji, Pratibha ji, very good, Nitesh Kumar ji, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड, वेल डन। ठीक है, तो अब हम लोगों ने स्टार्ट कर लिया आज से, और हम लोग आपसे ऐसे ही करेंगे, 50 क्वेश्चंस हम लोग सिविल के करेंगे और 10 क्वेश्चन हम लोग करंट अफेयर्स के करेंगे, जिससे कि करंट अफेयर्स भी हम लोगों का क्या हो सके, तैयार हो सके। और वैसे भी 9 बजे की क्लास आप लोग ज्वाइन क्या करो, उसमें एसएससी जेई को टारगेट करते ही आपका कराया जा रहा है। 26 जुलाई आंसर आ रहा है भाई, 26 जुलाई ही मार्क कर दें क्या यहाँ पे?
देखिए तो सभी लोग यहाँ पे तुक्का मारते हुए सौमिक जी का बी आंसर आ रहा है। अब हम लोग देखेंगे कि तुक्का किसका सही लग रहा है। तो देखो यहाँ पे 24 जुलाई आप लोगों का करेक्ट आंसर, जितने भी 24 जुलाई वाले हैं वो बहुत अच्छा तुक्का मारते हैं। Option number B right answer. अब हम लोग चलते हैं 10वें क्वेश्चन के साथ, जो आज का लास्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, कि 2023 की अगर हम लोग बात करें तो international cricket council ICC world cup में किसने होस्ट किया, कौन होस्ट करेगा, कहने का मतलब, ठीक है। 2023 तो अभी आया ही नहीं है। England, India, South Africa, Australia. Answers करें सभी लोग। और देखिए विवेक कुमार सिंह जी भी आप लोगों से कितनी बार बोल रहे हैं कि वीडियो को लाइक एंड शेयर भी करो, तो वीडियो को लाइक शेयर भी करो भाई, साथ ही साथ आपसे बोला जा रहा है। अभी देखो आज का लास्ट क्वेश्चन, फटाफट से आंसर्स करके बताओ कि 2023 का आईसीसी वर्ल्ड कप हम लोगों का कौन होस्ट करता है। आंसर्स कर रहे हैं इंडिया, और काफी लोग साउथ अफ्रीका के साथ, और जो इंडिया आंसर्स कर रहे हैं बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ। तो यहाँ पे मैं देख रही हूँ अजय कुमार जी, प्रतिभा जी, सोनाली जी, ठीक है, सुब्रता घोष जी, सभी लोग इंडिया के साथ। और यहाँ पे आप लोगों के क्वेश्चंस ओवर होते हैं, जो कि हमने कॉम्बो करा, 50 क्वेश्चंस आपके टेक्निकल और 10 क्वेश्चंस आप लोगों के करंट अफेयर्स। इसी तरीके से करेंगे और मैं कोशिश करूंगी कि करंट अफेयर्स को कुछ आप लोगों का बढ़ा दिया जाए, ठीक है, 20 क्वेश्चन भी हो सकते हैं। और साथ ही साथ आप लोगों को पता है कि 9 बजे आप लोगों की क्लास होती है, आज नहीं है आप लोगों की क्लास, बट डेली आप लोगों की मंडे से आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसमें कि आप लोग एसएससी जेई के लिए जीके को प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। तो उमेश सर आप लोगों को कराते हैं, हम तो जस्ट यहाँ पे रिफ्रेश कर रहे हैं। 50 क्वेश्चन जब सिविल के कर लिए तो 10 क्वेश्चन से थोड़ा सा रिफ्रेशमेंट देखने को मिलता है। तो इसको आप लोग जरूर बताना कि जो हम लोग ये 10 क्वेश्चन को करंट अफेयर्स के तौर पे कर रहे हैं तो ये आप लोगों को कैसा लग रहा है, बेनिफिशियल लग रहा है, या ऐसा लग रहा है कि मैम टेक्निकली कराओ, या 10 क्वेश्चंस करने में कुछ इंटरेस्टिंग आप लोगों को लग रहा है, तो ये जरूर आप लोग बताएंगे, ठीक है। चलिए जीएस 2020 की आपकी क्लास नहीं होगी आज, क्योंकि आज, क्योंकि आज सर नहीं है यहाँ पे अवेलेबल, तो आप लोगों की मंडे से क्लास होगी, ठीक है। चलिए बहुत ही शानदार क्लास लगी आज की। चलिए भाई, होप्स हो कि आप लोगों को अच्छा लगे, और नेक्स्ट टाइम तो 20 क्वेश्चंस कर लेंगे। ऐसे करके हम लोग कम से कम करंट अफेयर्स में सपोज अगर आज के 10 क्वेश्चन हमने करे और इसमें से अगर एक क्वेश्चन भी आता है तो ये तो हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, है या नहीं है बताओ, ठीक है। चलो चलिए, thank you so much and all the very best. कल आप लोगों की छुट्टी है, आराम से आप लोग एंजॉय करिए कल का दिन, रिवाइज करिए क्योंकि पेपर भी अब नजदीक आ चुका है। चलिए, thank you so much and all the very best, thank you.